हेलो दोस्तों, मैं गुणजीत और आप देख रहे हैं हमारा चैनल डीजी ग्लोब। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं कि कैसे आप अपनी YouTube के Watch history और search history को क्लियर कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। दोस्तों आप जो YouTube में वीडियो देखते हैं उसका जो हिस्ट्री है वो YouTube के सर्वर में सेव हो जाते हैं। दोस्तों इसको जो है आप कैसे क्लियर कर सकते हैं या फिर डिलीट कर सकते हैं, मैं आज इस वीडियो में आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों देखिए, पहले जो है आप अपनी YouTube ऐप को ओपन कर लीजिए। उसके बाद आप जो है लाइब्रेरी जो है यहाँ पे देखिए, लाइब्रेरी पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए जो हिस्ट्री है इस पर क्लिक कर दीजिए। हिस्ट्री पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ जो है दोस्तों आपने जो भी वीडियो देखे हैं यहाँ पर सब कुछ सेव हो गया है। मतलब कि ये जो है Watch history है, आपने जो भी वीडियो देखा है यहाँ पे आ जाएगा। तो दोस्तों इसको आप सिंगली मतलब कि एक एक करके भी डिलीट कर सकते हैं। जैसा कि मैं यहाँ पे क्लिक कर दिया, क्लिक कर देने के बाद रिमूव फ्रॉम Watch history, इसको आप यहाँ पे क्लिक कर देंगे तो ये जो है दोस्तों देखिए ये चला गया अभी, मतलब कि ये क्लियर हो गया, डिलीट हो गया। तो दोस्तों एक एक करके आप यहाँ से कोई भी, जैसा कि मैं इसको ले लेती हूँ, यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक कर दिया, उसके बाद रिमूव फ्रॉम Watch history इस पर क्लिक कर दीजिए। ये जो है ये, ये देखिए चला गया है, ये अभी मतलब कि क्लियर हो गया। और अगर आप इसको सारे के सारे यहाँ पे जो भी है इसको एक साथ डिलीट करना चाहते हैं तो आप जो है ऊपर जो है यहाँ पे देखिए ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक कर दीजिए और हिस्ट्री कंट्रोल पे क्लिक कर दीजिए। हिस्ट्री कंट्रोल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर देखिए Clear Watch history, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पे आपकी आईडी दिखाएगी जो जीमेल आईडी है। उसके बाद दोस्तों नीचे आ जाए, यहाँ पे आप नीचे लिखा है जो हो Clear Watch history, इस पर आप क्लिक कर दीजिए। और यहाँ जो लिखा है दोस्तों आप ध्यान से पढ़ लीजिए, मतलब कि यहाँ पे जो लिखा है आप जो इस जीमेल आईडी से जो भी आपने सर्च की थी यूट्यूब में वो जो है आपने जो देखा है वीडियो वो सब डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है Clear Watch history पर क्लिक कर देता हूँ मैं। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों देखिए लिखा एक मैसेज आ गया Watch history क्लियर, मतलब कि मैं आप लोगों को बैक करके दिखा देती हूँ। यहाँ पे सर्च कर दिया और ये देखिए यहाँ पहले जो वीडियो आ रहा था यहाँ पे अभी जो लिखा है this list has no videos, मतलब कि यहाँ पे कोई वीडियो रिकॉर्ड नहीं है। तो इस तरह से जो है आप Watch history को क्लियर कर सकते हैं। और दोस्तों बाकी रहा जो है search history, मतलब कि आप ऊपर जो सर्च बटन देख रहे हैं यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया अभी, ये जो है यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इसको जो है बोलते हैं search history.
इसको आप डिलीट कर सकते हैं एक एक करके। जैसा कि मैंने अभी इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ पे जो दिखा रहा है रिमूव फ्रॉम search history, आप अगर सिंगली मतलब कि एक एक करके इसको डिलीट करना चाहते हैं, जैसे मैंने इसको इस पर क्लिक कर दिया और ये ऑप्शन आ गया। उसके बाद आप, आप अगर इसको सेम एक एक करके डिलीट करना चाहते हैं, जैसे मैंने रिमूव पे क्लिक कर दिया और ये देखिए यहाँ से ये डिलीट हो गया, मतलब क्लियर हो गया। आप अगर इसको जैसे कि मैंने which mobile is the best to buy 2018, इस पर मैंने क्लिक कर दिया, प्रेस कर दिया और ये जो है ऑप्शन आ गया रिम। आप अगर रिमूव करना चाहते हैं तो रिमूव पर क्लिक कर दीजिए, तो ये देखिए ये भी चला गया। तो इस तरह से आप जिस कीवर्ड को डिलीट करना चाहते हैं जो यहाँ पे आपने सर्च की थी, इसको अगर डिलीट करना चाहते हैं तो यह ऐसे करके आप डिलीट कर सकते हैं और एक साथ भी आप इसको डिलीट कर सकते हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, ये यहाँ पे आ जाइए, उसके बाद आप हिस्ट्री पर क्लिक कर दीजिए और हिस्ट्री पर क्लिक करने के बाद ऊपर जो देख रहे हैं थ्री डॉट, इस पर क्लिक कर दीजिए और हिस्ट्री कंट्रोल पे चले जाएँ। हिस्ट्री कंट्रोल पे चले जाने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पे जो लिखा है क्लियर search history, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों जैसा कि मैंने पहले दिखाया आप लोगों को Watch history कैसे क्लियर करते हैं, ठीक वैसे ही आप क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देखिए नीचे क्लियर search history, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए मैसेज आया search history क्लियर। तो आपका जो search history है, मतलब मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ, यहाँ जो search history है यहाँ पे देखिए ये जो है सारे के सारे डिलीट हो गए, मतलब कि क्लियर हो गया। तो दोस्तों इस तरह से जो है आप अपनी YouTube के Watch history और search history को डिलीट कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं मुझसे तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो दोस्तों आप अगर इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आज इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों को एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए डिजी ग्लोब चैनल के साथ। थैंक यू, जय हिंद, वंदे मातरम।